तो यार ये वीडियो इंपॉर्टेंट होने वाला है उन सभी बच्चों के लिए जो जोसा के राउंड 5 के कट ऑफ का वेट कर रहे थे या राउंड 5 के अलॉटमेंट का वेट कर रहे थे। तो जैसा कि तुम जोसा की वेबसाइट पे देख सकते हो, round 5 seat allotment has been announced, ठीक है। अब तुम्हें क्या करना है, अगर तुम्हें अपना अलॉटमेंट देखना है तो तुम अपने इस पोर्टल पे जाना, अपना आईडी पासवर्ड लॉगिन करो, जहां से तुमने हर राउंड का चेक किया हुआ था क्या प्रोसेस होने वाला है, सेम प्रोसेस फॉलो करोगे, तुम्हें पता चल जाएगा कि तुम्हें राउंड 5 में क्या सीट अलॉट हुई हो, ठीक है। अब हम बात करते हैं भैया सीट अलॉट हो गई, ठीक है, फर्स्ट टाइम सीट अलॉट हो रही है, राइट। रुको मुझे नया पेज ऐड करना हो। अगर फर्स्ट टाइम सीट अलॉट हो रही है तो उस केस में मुझे क्या करना चाहिए, ठीक है। फर्स्ट टाइम अगर सीट अलॉट हो रही है तो तुम्हें एक सीट एक्सेप्टेंस फी पे करनी होगी, ठीक है। अब तो तुम्हारे पास फ्रीज का ही ऑप्शन होगा और विड्रॉ का ऑप्शन होगा, ठीक है, क्योंकि ये लास्ट राउंड था तो फ्रीज और विड्रॉ, ठीक है, ये दो ऑप्शन तुम्हारे पास आ रहे होंगे, ठीक है। अब तुम्हें क्या करना है, अगर तुम्हें ये सीट चाहिए कि भाई अब तो मुझे यही मिल रही है, मुझे यही चाहिए, उस केस में फ्रीज करके SAF पे कर दोगे, ठीक है, नहीं तो तुम काउंसलिंग से विड्रॉ कर लो, ठीक है। अब उन बच्चों के लिए जिन बच्चों ने ऑलरेडी कोई seat acceptance fee pay की थी, उनके पास क्या ऑप्शन है? तो यार तुम्हारे पास दो ऑप्शन तुम्हारे पास भी होगा, या तो तुम फ्रीज कर लोगे, ठीक है, या तो तुम फिर जो है क्या नाम है वहां पे विड्रॉ कर लोगे, ठीक है। अगर तुम्हें जो भी NIT allot हुई है या IIIT allot हुई है वो चाहिए, फ्रीज कर लेना, नहीं चाहिए विड्रॉ कर लेना, ठीक है। ये तुम्हारे पास लास्ट वो होने वाला। एक बार हम शेड्यूल इनका ओपन कर लेते हैं, ठीक है। शेड्यूल इनका ओपन करेंगे, देखेंगे कि लाइक क्या प्रोसेस होने वाला है, लाइक कब तक तुम्हें लाइक सारा पेमेंट वगैरह करना है, ठीक है। एक मिनट, शेड्यूल, हाँ ठीक है, एक बार हम इनका शेड्यूल ओपन करते हैं, देखते हैं कि लाइक कब तक तुम्हें ऑनलाइन रिपोर्टिंग करनी है, क्या सर। अगर तुम्हें जानना है कि लाइक ऑनलाइन रिपोर्टिंग में कौन कौन से डॉक्यूमेंट वगैरह लगने वाले हैं, क्या क्या इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट्स होने वाले हैं, तो वो सारी वीडियो हमने डिटेल बनाई हुई है। फिजिकल रिपोर्टिंग में कौन कौन से डॉक्यूमेंट लगेंगे उसकी भी डिटेल्ड वीडियो है, तो जाके चेक कर सकते हो, ठीक है। हम एक बार इनका जो भी शेड्यूल है वो चेक कर लेते हैं कि तुम्हारे पास, मैं इसको थोड़ा सा जूम कर देता हूँ, ठीक है। हाँ देखो तुम्हारे पास शेड्यूल आ गया कि 15 जुलाई, यानी आज जो तुम्हारे राउंड 5 के final round of seat allocation for IITs है, ठीक है। जो भी तुम्हारा राउंड 5 का अलॉटमेंट था वो फाइनल रहेगा, ठीक। अब तुम्हें क्या करना है, तुम्हारा online reporting fee payment document upload का टाइम 17 से लेके 22 जुलाई तक होने वाला है। लास्ट डेट 22 तारीख शाम 5 बजे तुम्हारा लास्ट डेट होने वाली है डॉक्यूमेंट अपलोड के लिए एंड फी पेमेंट के लिए राउंड 5, ठीक है। कोई भी इशू आता है, कुछ भी आता है फाइनल राउंड के लिए तो 23 जुलाई तक हो जाएगा। For NIT plus system seat allocation for NIT plus system initiation of withdraw अगर तुम्हें राउंड 5 के सीट में विड्रॉ का ऑप्शन चाहिए, उस केस में तुम्हें 17 जुलाई से लेकर 30 जुलाई तक विड्रॉ के लाइक इनिशिएशन करना पड़ेगा, लाइक इनिशिएट करना पड़ेगा, ठीक है। और जिन बच्चों को सीट अलॉट हो चुकी है, राइट, जिन्होंने अपना लाइक सीट कंफर्म कर ली है, सारी चीज़ें हो चुकी है, उनको online payment of partial admission fees, ठीक है, करना होगा 24 से लेकर 26 जुलाई तक NIT plus system के लिए। अब बात आती है भैया CSAB round कब से होने वाला है। CSAB का शेड्यूल आ चुका है, 29 या 30 तक थी तुम्हारा, 30 जुलाई से तुम्हारा रजिस्ट्रेशन स्टार्ट हो जाएंगे। एक दो I guess 4 तारीख का डेट था जिसमें तुम्हारा राउंड 1 का अलॉटमेंट आ जाएगा CSAB के लिए। अब तुम्हारा सवाल आ रहा होगा कि भैया CSAB में मुझे किस रैंक तक पार्टिसिपेट करना चाहिए, ठीक है, क्या रैंक है मेरी CSAB में मैं पार्टिसिपेट करूँ, वो सारी चीज़ डिस्कस कर रहे हैं। उससे पहले मैं तुम्हें बताता हूँ राउंड 5 में जो कट ऑफ में चेंजेस आए हैं वो थोड़े से एक बार हम देख लेते हैं क्या चेंजेस है। मैंने यहाँ पे देखो इनके प्रीवियस ईयर और अब की ईयर के दोनों के मैंने ओपनिंग क्लोजिंग ओपन कर लिए हैं, ठीक है। अब हम NIT Trichy का ही देख लेते हैं। इंस्टीट्यूट टाइप पे मैं डाल दूंगा NIT, institute name पे हम डाल लेंगे त्रिचुपल्ली, ठीक है, ठीक है, त्रिचुपल्ली कहाँ गया इसका, ये आ गया आपका, हाँ देखो NIT Tiruchirappalli डाल लिया हमने, NIT Trichy. Academic programme सारे सेलेक्ट कर लेंगे हम। जनरल कैंडिडेट के लिए एक वो लेते हैं, एनालिसिस करते हैं, सबमिट, ठीक है। देखो केमिकल इंजीनियरिंग की बात करो, होम स्टेट कोटा जनरल 12,000 पे 20,000 पे क्लोज हो गई है, ठीक है। अदर स्टेट से हो, ठीक, other state open general neutral तुम्हारा ये यहाँ पे देख सकते हो तुम I guess 13,000 पे क्लोज हो गई है, ठीक है। केमिकल इंजीनियरिंग अदर स्टेट के लिए ओपन कैटेगरी में 13,000 पे क्लोज हो गई है, मतलब ऑलमोस्ट 14,000 मान लो उसको। और यहाँ पे अगर मैं देखूँ होम स्टेट के लिए तो 20,000 रैंक पे क्लोज हो गई। CSE जो मेन ब्रांच होती है होम स्टेट के लिए 5,000 पे क्लोज हुई हुई है, अदर स्टेट के लिए 1200 रैंक पे क्लोज हो गई है। देख रहे हो 1200 रैंक पे तुम्हें NIT Trichy में CSE close हो गई है। अब हम वही 2013 में बात कर लेते हैं कि राउंड 5 में या राउंड 6 में क्या कट ऑफ गया हुआ था, राइट, क्योंकि अपने पास तो अब की सिर्फ 5 राउंड ही मिले हमें, ठीक है। तो हम एक बार देख लेते हैं कि क्या कट ऑफ गया था, ठीक। देखो ये NIT Trichy हमने सेलेक्ट कर लिया, सेम वही एकेडमिक प्रोग्राम ऑल, कैटेगरी हम चूज कर लेंगे तुम्हारी ओपन, ठीक है, सबमिट क्लिक कर दिया। अब देखो केमिकल इंजीनियरिंग अदर स्टेट के लिए गया हुआ था 15,816, ठीक है। जो यहाँ पे तुम्हारा कितना गया था यहाँ पे देखो, chemical engineering other state open 13,000। तो केमिकल इंजीनियरिंग में हमें दिख रहा है कि थोड़ा सा कट ऑफ डाउन है, ठीक है। कंप्यूटर साइंस के लिए बात करेंगे, अदर स्टेट जनरल न्यूट्रल 1509 गया हुआ था, 1509 गया था, यहाँ पे I guess 1200 गया हुआ, ठीक है। यहाँ पे अदर स्टेट के लिए ओपन 1200 गया हुआ, यानी तुम्हारे कट ऑफ में एक ड्रॉप देखने को मिल रहा है, ठीक है। सेम चीज हर कॉलेज के साथ हुई है, हर कॉलेज के साथ। पे लोअर NITs की भी बात करूं तो वहां पे भी कट ऑफ तुम्हें डाउन देखने को मिला है। अब तुम्हारा क्वेश्चन होगा कि भैया CSAB में पार्टिसिपेट करूं नहीं करूं, क्या करना चाहिए, देखो उस पर हम डिटेल डिस्कशन कर रहे होंगे, ठीक है। एक नई स्लाइड ले लेता हूं। अगर तुम जनरल कैटेगरी से हो, ठीक है, देखो अगर तुम जनरल कैटेगरी से हो, 1 लाख रैंक तक है, ठीक है, और तुम्हें सिर्फ NIT, IIIT, GFTI का टैग चाहिए, ठीक है, अगर तुम्हें इनका टैग चाहिए, कलर चेंज कर लेते हैं यार, ठीक है, इनका टैग चाहिए और तुम यूपी, एमपी, बिहार, पंजाब इन सारे स्टेट से बिलोंग कर रहे हो, तो उस केस में तुम CSAB में पार्टिसिपेट कर लो, ठीक है, उस केस में तुम CSAB में पार्टिसिपेट कर लो। OBC category से हो, 1,20,000 से लेके 1,30,000 तक देख लो, ये मैं जनरल रैंक बता रहा हूं, कैटेगरी OBC है बट ये जनरल रैंक बता रहा हूं। SC ST हो, 3-4 लाख रैंक है, देख लो, ठीक है। अगर if in case तुम्हें सिर्फ NIT, IIIT, GFTI का टैग चाहिए, मैं बार बार बोल रहा हूं टैग चाहिए, उस केस में तुम ये ऑप्शन देख सकते हो CSAB round का। बट क्योंकि देखो यार यहाँ पे तुम्हें ना food engineering, metallurgy, mining engineering, physics, ये सारी ब्रांचेस मोस्टली मिल रही होंगी अगर तुम अदर स्टेट से बिलोंग कर रहे हो। अब तुम्हारा होम स्टेट हिमाचल है, ठीक है, तुम्हारा होम स्टेट उत्तराखंड है, तुम्हारा होम स्टेट आंध्र प्रदेश है, तेलंगाना है, ठीक है, ये सारे होम स्टेट्स अगर तुम बिलोंग कर रहे हो तो जनरल कैटेगरी से हो अगर 2-3 लाख रैंक तक, ठीक है। OBC से हो सेम 2.5 से 3, 3.5 लाख रैंक तक, ठीक है। SC ST हो यहां पे 5-6 लाख रैंक पे भी तुम्हें कॉलेजेस मिल जाएंगे अगर तुम एक टैग देख रहे हो सिंपली कि NIT, IIIT, GFTI का टैग चाहिए। इस केस में देखो अगर तुम नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट से बिलोंग कर रहे हो या फिर उत्तराखंड से हो, ठीक है, उस केस में तुम्हें यहाँ पे लाइक मान के चलो तुम्हारी अगर 3 लाख 4 लाख रैंक भी है, 5 लाख रैंक भी है, 6 लाख रैंक भी है, कैटेगरी तुम्हारी OBC SC ST है, जनरल में 2 से 3 लाख है, तो तुम्हें कॉलेजेस मिल जाने वाले हैं CSAB round में, ठीक है। बट उसमें भी तुम्हें डिपेंड करेगा तुम्हें चॉइस फिलिंग अपनी किस तरीके से करनी है, कैसे प्रॉपर तुम्हारी चॉइस फिलिंग ऑर्डर क्या होना चाहिए, वो सारी चीजों पर तुम्हारा चॉइस फिलिंग डिपेंड कर रहा होगा। उसके लिए हमने क्या किया है, देखो पहले तो मैं तुम्हें एक नंबर दे दे रहा हूँ। अगर तुम्हें लगता है कि तुम्हें CSAB counselling में किसी एक्सपर्ट की जरूरत है, लाइक तुम्हें कोई लगता है कि कोई एक्सपर्ट चाहिए जो तुम्हारी लाइक CSAB की काउंसलिंग करवा दे, प्रॉपर तुम्हें गाइडेंस दे दे, सारी चीजें दे दे, उस केस में तुम क्या कर सकते हो, इस नंबर पर कॉन्टैक्ट कर सकते हो, ठीक है। उस केस में तुम इस नंबर पे कॉन्टैक्ट कर सकते हो, ठीक है। तो यार देखो, अगर तुम्हें लगता है कि तुम्हें किसी एक्सपर्ट की जरूरत है जो तुम्हारा CSAB का प्रॉपर चॉइस फिलिंग बना के दे देगा, क्योंकि देखो CSAB में तुम्हारा पैसा फंसने वाला है, ठीक है। अगर तुमने सही से काउंसलिंग नहीं करी तो तुम्हारा पैसा डेफिनेटली फंस जाता है। 5,000 का तुम्हारा रजिस्ट्रेशन होगा, वो नॉन रिफंडेबल होगा, प्लस तुम्हें सीट अलॉट हो जाती है तो 40,000 की पेमेंट करनी होती है, वो भी अपन देख लेंगे, डिस्कस कर लेंगे सारी चीज़ें। इस नंबर पे तुम कॉन्टैक्ट कर सकते हो, बट ये देखो यार ये पेड होने वाला है, कोई वो नहीं है, ठीक है, मैं पहले बता रहा हूँ ये पेड हो। अगर तुम्हें लगता है कि तुम्हें हेल्प की जरूरत है किसी काउंसलर की या किसी प्रॉपर एक्सपर्ट्स की जो ऑलरेडी इस चीज़ को कर रहे हैं, तो तुम इस नंबर पर कॉन्टैक्ट कर सकते हो। इसके अलावा ये नहीं करना तो तुम्हारे पास क्या ऑप्शन है, तुम्हें studentkhabri.com पे जाना है, ठीक है। अपन जाएंगे studentkhabri.com पे, ठीक है। studentkhabri.com पे जाने के बाद तुम्हारे पास एक ऐसा होम पेज आ रहा होगा, ठीक है। थोड़ा सा नेटवर्क इशू है यहाँ पे, बारिश हो रही है बाहर काफ़ी ज़्यादा, इसकी वजह से थोड़ा सा नेटवर्क इशू चल रहा है, तो इस वजह से वेबसाइट वगैरह थोड़ी सी स्लो लोड हो रही है क्योंकि वाईफाई नहीं चल रहा। कुछ नहीं, देखो तुम्हारे पास एक होम पेज आ जाने वाला है। इसके बाद हम ये देखो तुम्हारे पास ये होम पेज आ गया, ठीक है। एक मिनट हम वेट कर लेते हैं थोड़ा सा। हाँ देखो ये तुम्हारे पास होम पेज आ गया, ये तुम्हारा होम पेज हो गया। इसके बाद यहाँ पे हम प्रेडिक्टर्स पे जाना है, CSAB predictor पे जाएंगे हम, ठीक है। हमने जो भी बेस्ट डेटा हो सकता था उसके अकॉर्डिंग एक CSAB predictor बना दिया। अपनी रैंक डालो, अपनी कैटेगरी डालो, ऑप्शंस देख लो क्या क्या तुम्हारे पास ऑप्शंस हो रहे हैं, किस स्टेट में कौन सी ब्रांच, कौन सा लाइक कॉलेज तुम्हें मिल रहा है। अब सपोज मेरी रैंक 1 लाख है, किसी बच्चे की रैंक सपोज 1 लाख है, ठीक है, मैंने ये 1 लाख है, एग्जाम सेलेक्ट कर लिया, JEE main category select कर ली, ओपन प्रिडिक्ट कर दिया, ठीक है। थोड़ा सा टाइम लगेगा, मतलब यहाँ पे नेटवर्क इशू आ रहा है। अब देखो institute of chemical technology Mumbai, ठीक है, भुवनेश्वर का कैंपस है, वहां पे तुम्हें केमिकल मिलने जा रही है। बिट्स देवघर ऑफ कैंपस, देख रहे हो यहाँ पे तुम्हारे ECSE branches तुम्हें मिल जा रही है, इलेक्ट्रिकल ऐसी ब्रांचेस मिलेंगे, तुम्हारा होम स्टेट है। NIT Hamirpur, इसको हम डार्क मोड कर लेते हैं तुम्हें ज्यादा क्लियर दिखेगा। NIT Hamirpur, engineering physics, material science, civil engineering, अगर तुम होम स्टेट से बिलोंग कर रहे हो तो। NIT Raipur, metallurgy, biotechnology, biomedical, mining, home state से बिलोंग कर रहे हो तो। NIT Rourkela, food processing engineering, life science, chemistry, physics, mathematics, home state से बिलोंग कर रहे हो तो। School of engineering Tezpur university, अगर लाइक तुम नॉर्थ ईस्ट साइड कॉलेज देख रहे हो तो तेजपुर यूनिवर्सिटी तुम्हारे लिए अच्छा ऑप्शन हो सकता है, ठीक है। Electrical engineering, mechanical engineering, civil engineering, food engineering तुम देख सकते हो, ऑल इंडिया कोटा के थ्रू मिल जाएगा तुम्हें, ठीक है। NIT Goa की मैं बात करूं, इलेक्ट्रिकल इलेक्ट्रॉनिक्स इंजीनियरिंग, अगर तुम अब देखो गोवा से हो, ठीक है, तुम्हें चाहिए कि नहीं मुझे मतलब गोवा में ही NIT वगैरह मिल जाए, ठीक है, वहां पे तुम देख रहे हो तुम वहां पे इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग भी ले सकते हो CSAB round में, देख रहे हो कट ऑफ ऑलमोस्ट 1 लाख, लाइक 1,01,000 जो भी 800 है गेस, ठीक है। तो civil engineering, electrical engineering, electrical and electronics engineering, ठीक है, अगर तुम अदर स्टेट से हो तब भी तुम्हें वहां पे ऑप्शन देखने को मिल रहा है। संत लोंगेवाला SLIT भी बोलते हैं इसको, ठीक है। यहाँ पे इलेक्ट्रॉनिक्स एंड कम्युनिकेशन जैसी ब्रांचेस GFTI है, ये तुम्हें 1,02,000 रैंक पे देखने को मिल जा रहा है। तो तुम्हें ये पूरा डेटा मिल जाएगा। studentkhabri.com पे जाओ, CSAB का प्रेडिक्टर यूज करो, देखो कि तुम्हारी रैंक पे तुम्हें क्या बेस्ट कॉलेज अलॉट हो रहा है, ठीक है। उसके लिए तुमने बता दिया मैंने क्या प्रोसेस होने वाला है। एक बार अपन CSAB का शेड्यूल भी थोड़ा सा डिस्कस कर लेते हैं, ठीक है।
कि CSAB का शेड्यूल क्या रहने वाला है। वैसे तो मैंने ऑलरेडी इस पर एक वीडियो बना रखी है कंप्लीट, बट ठीक है एक बार हम इस पर CSAB का शेड्यूल भी डिस्कस कर लेते हैं कि CSAB का शेड्यूल क्या होने वाला है, right. Go for CSAB special, ठीक है। जस्ट वेट अ मिनट, यार नेटवर्क इशू की वजह से थोड़ा सा इशू आ रहा है, बट हाँ मैं तुम्हें एक ओवरऑल आइडिया दे देता हूँ क्या शेड्यूल होने वाला है। देखो शेड्यूल ये है, I guess 29 जुलाई से तुम्हारा रजिस्ट्रेशन होने वाला है, ठीक है। 4 अगस्त को तुम्हारा रिजल्ट आने वाला है, लाइक जो भी तुम्हारा फर्स्ट राउंड का अलॉटमेंट है, ठीक है, वो आ जाएगा। CSAB की मैं एक कंप्लीट वीडियो अभी इसके बाद बना देता हूँ, ठीक है। CSAB की कंप्लीट वीडियो बना दूंगा कि लाइक कैसे रजिस्ट्रेशन करना है, क्या रजिस्ट्रेशन करना है, क्या चीज़ इंपॉर्टेंट होने वाली है, क्या इंपॉर्टेंट लाइक कौन कौन से पॉइंट है जो तुम्हें ध्यान रखने हैं CSAB counselling में पार्टिसिपेट करने टाइम, तो वो सारी इन्फॉर्मेशन तुम अगले वीडियो में ले सकते हो। तुम्हें आज या कल पे वो चैनल पे वो वीडियो भी मिल जाएगी। बाकी कोई डाउट आता है डिस्क्रिप्शन में एक Profile Analysis Form है, उसको फिल कर दो, हमारे टीम जो है वो तुम्हें हेल्प कर देगी कि लाइक कौन सा कॉलेज कौन सा ऑप्शन तुम्हारे लिए बेस्ट है नहीं है, वो सारी चीज़ें तुम्हें बता देगी। मेंटरशिप के लिए मैंने बता दिया, तुम्हें लगता है कि कोई तुम्हें पर्सनलाइज चाहिए जो तुम्हारी CSAB की चॉइस फिलिंग करवाती है, क्योंकि यार देखो होता क्या है कि 7-8 लाख रैंक पे भी तुम्हें NIT मिल जाती है, ठीक है, 7-8 लाख रैंक पे भी तुम्हें NIT मिल जाती है। अब ये NIT लेना वर्थ it है नहीं वर्थ it है, किस स्टेट में मिलती है, ये सारी चीज़ें हमको एक प्रॉपर डिस्कशन करने की जरूरत होती है। बाकी कोई भी डाउट आता है लाइक कमेंट कर दो, हमारी टीम तुम्हें ट्राई करेगी यूट्यूब पे जो भी हो सकता है रिप्लाई कर दे। तुम हमें इंस्टाग्राम पे मैसेज करके पूछ सकते हो, ठीक है। इंस्टाग्राम पे भी हम ट्राई करते हैं कि जितना एक्टिवली हम बच्चों को रिप्लाई कर पाए रिप्लाई करते हैं। बाकी यूट्यूब पे तब तक हमें सब्सक्राइब कर लो।